देखिए, इस वक्त मेरे साथ बिहार के स्वास्थ्य मंत्री Mangal Pandey जुड़े हुए हैं। मंगल जी, बहुत स्वागत है आपका। और देखिए, क्योंकि हम जब बात कर रहे हैं आपसे तो आपके पास एक जिम्मा तो ये है ही कि कोरोना की जो संभावित तीसरी लहर है उससे बचाव के क्या यहाँ पर व्यवस्था की जाए। लेकिन उससे पहले कि मैं आपसे कोरोना पर सवाल पूछूं मंगल जी, इस वक्त वो जो सीजनल बीमारियां हैं, चाहे वो जापानीज इंसेफ्लाइटिस हो, चाहे Dengue हो और चाहे चमकी जिसको बिहार में कहते हैं या जो रहस्यमय बीमारी जिसको कहते हैं, वो भी अब बिहार में अपना असर दिखा रही है। काफी जिलों में इसकी शिकायतें मिल रही हैं और हालात हमने पिछले कुछ सालों में देखे हैं कि मुजफ्फरपुर में क्या हालात होता है, इस हालात हो जाते हैं कई बार। तो बतौर स्वास्थ्य मंत्री आप क्या कहेंगे, कैसे आप तैयारी कर रहे हैं इनसे निपटने के लिए, हालात और ज्यादा खराब ना होने पाए इसके लिए क्या व्यवस्था कर रहे हैं?
नहीं, मैं कुछ जानकारी और स्पष्टता आपको देना चाहूँगा।
जी।
एक तो जो बीमारियों का नाम आपने लिया उसमें Dengue जो है वो बरसात के समय में सामान्यतः पाई जाती है और अभी बरसात का मौसम पिछले डेढ़ महीने से चल रहा है और पिछले वर्षों का जो रिकॉर्ड रहा है Dengue के मरीजों का, उसकी तुलना यदि हम इस वर्ष से करें तो काफ़ी कम संख्या में मरीज दिखाई पड़ रहे हैं और Dengue के अधिक मरीज पटना में ही पाए जाते थे।
हम्म। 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 हम्म।
अधिकतम जो मामले होते थे वो पटना और पटना के आसपास होता था, जो इस वर्ष बहुत कम है।
हम्म।
viral fever पर बात करते हैं। viral fever की स्थिति यह है कि पिछले 15-16 दिनों में राज्य में जो बच्चों को बुखार लगता है वो मामले ज्यादा आए हैं सामान्य दिनों की तुलना में।
हम्म। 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 हम्म।
और मैंने राज्य के जो बड़े अस्पताल हैं उन अस्पताल के शिशु रोग विशेषज्ञों से बात की है, एचओडी से बात किया है, सुपरिटेंडेंट से बात किया है, व्यक्तिगत बुला के बातचीत की है और ये जानकारी आई है कि साल के विभिन्न महीनों में जो बच्चों के बुखार लगने के मामले होते हैं उसकी तुलना में ये जो अभी का मौसम अगस्त के लास्ट और सितंबर का समय होता है, इस समय में बच्चों के फीवर के मामले, viral fever के मामले ज्यादा प्रतिवर्ष प्रतिवेदित होते हैं।
हम्म। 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 ठीक है।
इस साल जो सितंबर का प्रथम सप्ताह था उसमें अधिक मामले प्रतिवेदित हुए हैं और अभी तक जो मेडिकल कॉलेज के हमारे आंकड़े हैं उस मेडिकल कॉलेज के आंकड़े के अनुसार लगभग सवा तीन सौ के करीब मरीज प्रतिवेदित हुए और उसमें से अधिकतर मरीज स्वस्थ होके गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं स्वास्थ्य मंत्री के नाते गौरव जी बहुत जिम्मेवारी के साथ मैं कह रहा हूं कि मेरे अस्पतालों में जगह है, चाहे वह पीएमसीएच हो, आईजीएमएस हो, एम्स हो, डीएमसीएच हो, एसकेएमसीएच हो, भीम्स हो, जेएलएनएमसीएच हो, एएनएमसीएच हो, हमारे जितने मेडिकल कॉलेज हैं सभी अस्पतालों में आज भी जगह है, बच्चे आ रहे हैं, बच्चों का एडमिशन हो रहा है और बच्चों का ट्रीटमेंट हो रहा है।
हम्म। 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 अच्छा, कोरोना पर आते हैं, ठीक है। कोरोना की संभावित तीसरी लहर को लेकर क्या तैयारी है?
आइए।
दूसरी वेव की तरह हालात खराब ना हो, तीसरी लहर के लेकर वहां पर अगर आती है, भगवान करे ना आए, तो ऑक्सीजन, बेड, आईसीयू, ये सारी तैयारियां आपने करके रखी हुई हैं।
निश्चित रूप से जो दूसरा वेव आया था उसमें हम सब लोगों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था और खास करके ऑक्सीजन एक ऐसा विषय था जिसने परेशानी जिसके कारण हुई थी और उससे ये सीखा हम लोगों ने कि हमारे अस्पतालों के अंदर और बेहतर ऑक्सीजन की व्यवस्थाएं होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पीएम केयर फंड से बिहार के लिए बासठ ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट आवंटित किया।
हम्म।
हम आभारी हैं अपने आदरणीय प्रधानमंत्री जी के, भारत की सरकार के। उसके अतिरिक्त 60 और ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने की योजना बिहार की सरकार ने विभिन्न स्रोतों से बनाई। कुल 122 generation plant, oxygen generation plant लगाने के हमने कार्य शुरू किए मई के बाद, और इन 122 जनरेशन प्लांट्स में से आज की तारीख में 42 से अधिक जनरेशन प्लांट क्रियाशील हो गए हैं।
हम्म।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।